सो, भाई लोग आप लोगों का बुधवार कैसे स्पेशल किया जाए? दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग जो है Kreo Hive आरजीबी का बहुत दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे। यूट्यूब के अंदर हम वो पहले चैनल है जो इस keyboard का इन डेप्थ रिव्यू आपके लिए लेकर आए हैं। क्यों और कैसे पॉसिबल है दोस्तों? ऐसे पॉसिबल है कि आपका अनकंडीशनल जो प्यार है वो खत्म ही नहीं होता। इस चैनल को आप प्रमोट करते हो, नीचे कमेंट करके, लाइक करके, शेयर करते और साथ ही हमारे जो हार्ड वर्क है उसे आप प्रोत्साहित भी करते हो। लेकिन मेरे बहुत सारे ऐसे भाई लोग भी हैं जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं करते, कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो? क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे ना तो इस तरीके से प्रोडक्ट हम Amazon से कैसे मंगाएंगे आप ही बताओ। एक अनबायस्ड न्यूट्रल रिव्यू के लिए बहुत जरूरी है कि हर कंपनी के जितने भी ऑफर्स हैं उन्हें ठुकराए और Amazon से अपने हार्ड अर्न मनी से जो कि आपके दम पर आता है हमारे पास, उससे प्रोडक्ट मंगाए और उस पर रिव्यू करे, ताकि वो जो रिव्यू हो वो आपके लिए सबसे बढ़िया हो, क्योंकि वो रिव्यू होगा न्यूट्रल और अनबायस्ड। तो इसी के साथ ज्यादा देर न करते हुए चलिए जानते हैं Kreo Hive आरजीबी की बात TECH BOX HINDI के साथ। सो भाई लोग चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड प्रोडक्ट के अनबॉक्सिंग से। भाई लोग बहुत जरूरी है ये चीज, क्योंकि आपका हार्ड अर्न मनी का सवाल है। अनबॉक्स जब करोगे तो फर्स्ट एक्सपीरियंस कैसा मिलेगा इसी से पता चलने वाला है। मेरे को थोड़ा डर लग गया था जब मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा होल देख लिया, Amazon से मंगाया था, ऐसा मेरे साथ कभी नहीं हुआ, लेकिन पैकेजिंग में बहुत बड़ा एक होल देखने को मिल रहा है। मुझे लगता है कि ये शायद जब ट्रेन वगैरह में चढ़ाने के लिए माल जो हुक यूज करते हैं उससे हुआ होगा, लेकिन मैंने चेक ऑलरेडी कर लिया अंदर, क्योंकि मुझसे रहा नहीं गया, डर लग रहा था तो मैंने चेक कर लिया, अंदर कोई वैसा सा कोई डैमेज देखने को नहीं मिल रहा है। वैसे अगर सामने देखा जाए प्रोडक्ट का ग्राफिकल डिपिक्शन देखने को मिलता है, Hive है तो यहाँ पे Hive का जो पैटर्न है वो यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा है। अगर पीछे की बात किया जाए यहाँ पर भी आपको ग्राफिकल डिपिक्शन देखने को मिलता है, थोड़ा हाईटेक में देखने को मिल रहा है, और यहाँ पर Hive लुक में अगेन आपको तरह तरह के जो भी इसके डिनोमिनेशन है वगैरह देखने को मिल रहा है। चलिए बॉक्स को खोलते हैं, आपको बताते हैं अंदर कैसा कैसा क्या क्या मामला है। तो चलिए यहाँ पर जो है दो कंपार्टमेंट आपको देखने को मिल रहा है, साइड में आपको अलग से केबल देखने को मिलता है, बहुत ही व्यवस्थित है। तो यहाँ पर आपको जो है केबल काफी लंबा देखने को मिल रहा है, 1.8 मीटर टू बी प्रिसाइज, काफी लंबा है। इस कैटेगरी में one of the longest cable यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और सिर्फ लेंथ की बात नहीं है, विड्थ भी इसका आपको काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। टाइप सी डिटैचेबल है, एक एंड पे आपको टाइप सी देखने को मिल रहा है, एक में टाइप ए देखने को मिल रहा है। तो overall cable is very good. अब आते हैं मेन चीज पर, वो है keyboard इटसेल्फ। अभी नहीं आएंगे क्योंकि मुझे दिख गया है नीचे काफी सारी और चीजें। वैसे यहाँ पर वेट जो है मुझे अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, बहुत ज्यादा नहीं कहूंगा, बहुत हल्का भी नहीं कहूंगा, मीडियम टाइप का देखने को मिल रहा है। लेकिन इसको अभी रखते हैं, चीजें अभी बहुत सारी है यहाँ पर। सबसे पहली चीज भाई साहब आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है पुस्तिका। तो यहाँ पर जो है आपको बहुत सारे ग्राफिकल डिपिक्शन के ऊपर कॉल आउट से अलग अलग फीचर्स को हाईलाइट किया गया है। जरूरत क्या है, हम क्यों बैठे हैं यहाँ पर, लाइक करके रखो वीडियो, आपके काम आ जाएगा, क्योंकि ये जो keyboard है आप जरूर लेने वाले हो। यहाँ पर आपको दो चीजें देखने को मिल रही है। ये प्लास्टिक वाला जो है ये आपके की कैप रिमूव करने के काम आने वाला है, प्लास्टिक का है, और इसकी जो स्टडीनेस है अच्छी है। यहाँ पर ये है स्विच पुलर। ये जो चीज है ये थोड़ा सा पोलियोग्रस्त है, इसको थोड़ी सी बचपन में ध्यान रखने की जरूरत थी।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
ये थोड़ा सा पतला हो गया है। अब आती है ब्रांड प्रमोशन की, तो यहाँ पर जो है आपको एक व्हाइट में स्टिकर देखने को मिल रहा है जो कि Kreo ब्रांड का लोगो है, और दूसरा है ऐसा ब्लैक में। बढ़िया कहीं अगर आप लगाते हो, वैसे इतनी बड़ी कोई ब्रांड नहीं है, अभी नई नई ब्रांड है, लेकिन अगर फ्यूचर में करती है ये स्टिकर लगा के रखने का, सीने में लगा के नहीं घूमने का। अब आते हैं मेन मुद्दे पर। मुद्दा क्या है भाई साहब कि यहीं पे हम जो है रिव्यू खत्म कर रहे हैं। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, हम जो है आपको ऐसे कैसे निराश कर सकते हैं। आप लोगों ने भाई सब्सक्राइब किया चैनल को और इसका रिक्वेस्ट डाला है इतने दिनों से। Look at this, wow, just wow, क्या कलर कॉम्बिनेशन इन्होंने चूज किया है, क्या लुक आएगा डेस्क के ऊपर। और ये डायल नॉब देख रहे हो भाई लोग, और यहाँ पर आपको जो क्लिक्स है काफी अच्छे मिल रहे हैं। अगर आप पीछे बात करें तो यहाँ पर जो इंक्लिनेशन क्लिप है वो भी आपको दो तरह के देखने को मिलता है। एक छोटा वाला देखने को मिल रहा है विथ रबर ग्रिप्स, इसके ऊपर रबर लगे हुए हैं, और एक थोड़ा सा और ऊंचा आपको कर देगा, ये आपके ज्यादा मोटे रबर ग्रिप्स के साथ आते हैं। वैसे यहाँ पे जो रबर ग्रिप्स और भी यूज किए गए हैं अच्छे क्वालिटी, अच्छे डेंसिटी और अच्छे विड्थ के साथ आ रहे हैं। ओवरऑल keyboard मुझे फर्स्ट इंस्टेंस में बहुत ही पसंद आया है। अगर keyboard का ऐसे रखेंगे तो ये बिल्कुल भी अपनी जगह से नहीं हिलेगा, टेबल हिल जाएगा भाई साहब, लेकिन keyboard नहीं हिलेगा। तो ये इसकी पकड़ है, ये चीज जो है मुझे डेफिनेटली इंप्रेस कर रही है। बाकी इसके जितने भी फीचर्स हैं ऐसे ही सब बता दूंगा तो आपको क्या मजा आएगा, बिल्कुल नहीं। बीरोल शॉट्स के साथ अच्छे अच्छे इसके फीचर्स को एक्सप्लोर करते हैं। तो भाई लोग पैकेजिंग देख लिया, पैकेजिंग कंटेंट भी देख लिया, अब किसकी बारी है? बारी है बिल्ड क्वालिटी, जो आपको ये बताएगा कि ये जो keyboard है आपके डेस्क के ऊपर कितने साल तक टिकने वाला है, चलते जाने वाला है कि बीच में आपका साथ छोड़ देने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं Kreo Hive आरजीबी के बिल्ड क्वालिटी की। यहाँ पर आपको पूरी बॉडी जो है प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलेगा, एबीएस प्लास्टिक से इक्विप्ड है, क्वालिटी जो प्लास्टिक की है अच्छी देखने को मिलती है। सबसे बड़ा फीचर इस keyboard का वो है इसका डायल नॉब, उसी पे सबसे पहले बात करते हैं। मेटल जैसा दिखता है लेकिन प्लास्टिक का है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना होगा कि 3000 के अंदर जो प्राइस सेगमेंट है ये keyboard का, उसके अंदर आपको dial knob with 75% layout बहुत कम देखने को मिलता है। और साथ ही यहाँ पर आपको जो है बढ़िया वाले एर्गोनॉमिक्स भी देखने को मिल रहा है। पीछे इंक्लिनेशन के दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एक छोटा है एक बड़ा है, सब जो है रबर पैड से इक्विप्ड है। और total number of rubber pads की बात करें तो यहाँ पे आपको चार नहीं बल्कि पांच रबर पैडिंग देखने को मिलेगी। और अगर बात करें इसके एस्थेटिक्स की तो यहाँ पर काफी कमाल कर दिया है कंपनी, क्योंकि यहाँ पे आपको एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको ब्लैक देखने को मिलेगा, रेड देखने को मिल रहा है और साथ ही वायलेट कलर भी देखने को मिल रहा है। तो ये जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही डेडली है मेरे हिसाब से। और keyboard के ये जो फीचर्स है, जो इसकी एर्गोनॉमिक्स है, जो इसकी एस्थेटिक्स है, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, मेरे हिसाब से अंडर 3000 के प्राइस रेंज के अंदर एक मार्क जरूर सेट करने वाला है। सो, भाई लोग हमने यहाँ पे देख लिया है कि इस keyboard का बिल्ड क्वालिटी कैसा आपको देखने को मिल रहा है। अब बात करेंगे keyboard की जान यानी कि उसके की कैप, उसके स्विच सिस्टम और उसके पीसीबी की। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं पीसीबी की, जो कि सबसे जरूरी है। हॉट स्वैपिंग के फीचर के साथ आता है, जैसे कि कंपनी दावा करता है। हमने जो है हॉट स्वैपिंग की कोशिश की है इसके ऊपर और मेरा ये मानना है कि यहाँ पर जो आपको जॉय मिलना चाहिए आप हॉट स्वैपिंग जब करोगे वो उतना अच्छा नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि हमने जो है यहाँ पे ओटेमो की जगह जो है गेट्रॉन और रेड ड्रैगन के स्विचेस यहाँ पे लगाने की कोशिश किया है, लेकिन वो जो है उतना जॉयफुल नहीं लगा। रेड ड्रैगन का जो स्विच है वो जैसे तैसे यहाँ पे फिट हो भी गया, लेकिन यहाँ पर जो गेट्रॉन के स्विचेस थे वो पूरी तरीके से डैमेज हो गए और उसके बाद फिर भी बड़ी मुश्किल से ये काम करने लायक बना तो सही, लेकिन मैं अगेन वही कहूंगा कि वो जॉय आपको यहाँ पे स्वैपिंग का नहीं मिलने वाला। अगर बात करें इसके स्विच सिस्टम की तो यहाँ पे रेड वाले स्विच देखने को मिल रहा है, किसका वाला देखने को मिल रहा है, ओटेमो का देखने को मिल रहा है। अब ओटेमो के स्विच में भी कई सारे वेरिएशन है, एक बजट कैटेगरी में आता है, एक प्रीमियम कैटेगरी में आता है। यहाँ पे आपको जो स्विच देखने को मिल रहा है वो थोड़ा सा प्रीमियम कैटेगरी में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे कंपनी जो है 50 की जगह 60 मिलियन की स्ट्रोक्स जो है दावा कर रही है। अब आगे चल के ये पता चलेगा ये स्विच कितना एक्चुअली काम करता है, उसके लिए लॉन्ग टर्म एक रिव्यू हम यहाँ पे डाल देंगे, उसके लिए छह महीने एक साल आपको इंतजार करना पड़ेगा। और अगर बात करें इसके की कैप्स की तो यहाँ पर आपको मल्टी कलर की कैप्स देखने को मिलेगा, जो कि काफी एस्थेटिकली एनहांस करता है keyboard को। और साथ ही क्या मेरे जितने भी नाइट आउल दोस्त लोग हैं वो सब बढ़िया रात को गेम वेम कर लेंगे। क्यों कर लेंगे? क्योंकि यहाँ पर जो है आपको पास थ्रू लाइटिंग साफ साफ दिखने वाली है और लाइटिंग भी जो है आपको यहाँ पे इवनली देखने को मिल रहा है। अब मैकेनिकल स्विच की बात हो रही है, रेड वाले स्विच की बात हो रही है, ओटेमो की स्विच की बात हो रही है, तो साउंड नहीं सुनाऊंगा क्या? बिल्कुल साउंड सुन के जाओ। ये रहा आपके लिए एक छोटा सा साउंड टेस्ट। keyboard के बड़े बड़े मुद्दों पे बात हो चुकी है, अब किसकी बारी है? अब बारी है इसके लाइटिंग शाइटिंग, इसकी रंगीनियों की। तो किससे बात शुरू होगी? इसके लाइटिंग की विविडिटी, सैचुरेशन और इसके ओवरऑल ब्राइटनेस से बात शुरू होगी। यहाँ पर जो है रंगीनियां आपको अच्छी देखने को मिल रही है। keyboard जो है पर की आरजीबी से इक्विप्ड देखने को मिल रहा है। टिल्ट वाला कीज इसके लिए यूज करना पड़ेगा, आरजीबी जो है पर की वाला चालू इसी से होता है। और अगर बात करेंगे keyboard के ओवरऑल ब्राइटनेस की, जो लाइट आपको दिखेगा वो मैं नहीं कहूंगा कि कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, बट हाँ अच्छा है। और इसका कंपैरिजन हम तभी करेंगे जब आप नीचे मुझे कमेंट करोगे कि रेड ड्रैगन के कौन से वाले keyboard के साथ इसका कंपेयर किया जाए या कॉस्मिक बाइट के कौन से keyboard के साथ इसका कंपेयर किया जाए, तभी हमें पता चलेगा कि किसकी लाइटिंग शाइटिंग कंपेरेटिवली ज्यादा बेटर है। और अगर बात करें इसके लाइटिंग को कंट्रोल करने की, तो भाई लोग यहाँ पर जो है keyboard के ऊपर ऑन बोर्ड जो है आप कंट्रोल कर सकते हो। क्या करना है उसके लिए, keyboard में बेसिकली आपको 20 लाइटिंग मोड देखने को मिल रहा है। अगर उसे लाइट को ऑन ऑफ करना है, भाई बहुत सारे लोग हैं जो रात को डिस्टर्ब होते हो लाइट से, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, फंक्शन प्लस डिलीट बटन दबाना है, आपका लाइट जो है ऑन वहीं से होगा, ऑफ भी वहीं से होगा। अगर बात करें इनके 20 जो लाइटिंग मोड है उनमें स्वैप करने की अगर बात आई तो आपको कुछ नहीं करना है, फंक्शन प्लस इंसर्ट बटन दबाना है। और अगर आपको करना है कलर चेंज तो फंक्शन प्लस एरो बटन दबाना है। और एक बाबा लोकनाथ का एक बड़ा सा मंत्र जान लो इस keyboard को अगर लेने का सोच रहे हो, वो ये है कि जिंदगी में इस keyboard से कुछ भी अगर प्रॉब्लम आई तो फंक्शन प्लस एस्केप बटन दबाना है और उसे होल्ड करके रखना है। आपके जीवन का पूरा सार यही छिपा हुआ है। एक्चुअली मामला क्या है, एक्चुअली मामला ये है दोस्तों कि जब हम इस keyboard को टेस्ट कर रहे थे तब पता नहीं क्यों और कैसे इसका विंडोज बटन है वो स्वैप हो गया ऑल्ट बटन से, और अब हम किसी भी तरीके से इसको ठीक नहीं कर पा रहे थे। शूट भी हमारा रविवार को हो रहा था, इसलिए कंपनी से हम कांटेक्ट नहीं कर पाए। तो ऐसे सिचुएशन में बहुत माथापच्ची करने के बाद इनके यूजर मैनुअल में भी कोई ट्रबल शूट की गाइड नहीं दी हुआ है, ना ही इनके वेबसाइट पे दिया हुआ है। बट यहाँ पर इन्होंने कहा है कि फंक्शन प्लस एस्केप को होल्ड करोगे तो लाइटिंग मोड रिसेट होता है। हमने थोड़ी देर उसको होल्ड किया, इसके जितने भी ये प्रॉब्लम थे ये फटाक से पता नहीं कैसे इसी तरीके से यहाँ पे सॉल्व हो गया। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप अगर इस keyboard को ले रहे हो तो इसका माई बाप, इसका गुरु मंत्र, इसका जो भी है मान लो फंक्शन प्लस एस्केप बटन है, इसको याद रखो। बाकी आपका keyboard जो है बढ़िया हार्डवेयर के साथ बढ़िया आता है, सॉफ्टवेयर में कहीं कहीं बग, कहीं कहीं ग्लिचेस आपको देखने को मिलेगा। बात चली है दोस्तों सॉफ्टवेयर की, तो सॉफ्टवेयर के बारे में बताता चलूं, यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए फॉर्चुनेटली आपको किसी भी तरीके के एंटीवायरस को बंद करना नहीं पड़ता है। सॉफ्टवेयर में आप क्या क्या कर सकते हो, अच्छी कैलिबर रखती है विथ बड़े बड़े ग्लिचेस, वो ये है कि आपको यहाँ पे पर की आरजीबी का अनलिमिटेड कस्टमाइजेशन मिल जाएगा, मैक्रो कीज वगैरह सेट कर सकते हो, हर एक कीज को अलग अलग तरीके से रोल असाइन कर सकते हो और साथ ही हर कीज के साथ आपको कम से कम पांच से छह ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ ही सॉफ्टवेयर से आप विंडोज लॉक बटन स्वैप करने का फीचर और साथ ही आपके एन के रोल ओवर का फीचर, ये तीनों को एनेबल डिसेबल करने का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सॉफ्टवेयर अपने आप में बहुत अच्छा कैलिबर रखता है, लेकिन सॉफ्टवेयर अभी भी कंपेरेटिवली keyboard नया है मे बी, इसलिए बहुत सारे ग्लिचेस आते हैं। तो उसके लिए मेरा गुरु मंत्र आपके लिए है, उसको याद रखना और यहाँ से आप किसी भी तरीके के ट्रबल से बाहर निकल सकते हो। वैसे अगर बात करें अब इस keyboard के एनर्जी कंजम्पशन के लिए जो केबल यूज किया गया है उसकी, तो 1.8 मीटर का पीवीसी केबल देखने को मिलता है, type C to type A वाला डिटेचेबल वाला देखने को मिलता है, जिसका मतलब क्या बनता है कि अगर आपको कैबिनेट रखना है नीचे, keyboard रखना है ऊपर, तो ये सब हो जाएगा मुमकिन, क्योंकि यहाँ पर आपको अच्छी खासी लेंथ के साथ बढ़िया वायर मैनेजमेंट करने की सुविधा मिल रही है। भाई सॉफ्टवेयर में इतने सारे फीचर्स हैं, क्या बिना सॉफ्टवेयर के इसमें कोई फीचर देखने को नहीं मिलता? बिल्कुल मिलता है दोस्तों। हर एक वो फीचर जो किसी keyboard को gaming keyboard बनाता है वो सारे फीचर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मसलन विंडोज लॉक बटन देखने को मिलेगा, जिसके साथ हमारा कांड हो गया था, जिसके लिए मैंने मंत्र आपको बता दिया है। उसके साथ ही आपको यहाँ पे एनकी रोल ओवर, साथ ही आपको एंटी घोस्टिंग पूरे keyboard के ऊपर देखने को मिल जाएगा। पोलिंग रेट जो है यहाँ पे 1000 हर्ट्ज का है, लेकिन शुरू होता है दोस्तों ये 125 हर्ट्ज से उसके बाद 250, 500 और then 1000 hertz का पोलिंग रेट जो है यहाँ पे आप अचीव कर सकते हो। और ये सब पॉसिबल है इसके सॉफ्टवेयर से। सॉफ्टवेयर में ये आप अलग अलग रिपोर्ट रेट जो है यहाँ पे अचीव कर सकते हो। वैसे बाय डिफॉल्ट इसका 1000 हर्ट्ज का पोलिंग रेट है जो कि अमेजिंग है, क्योंकि इससे जो है आपकी gaming ultra fast blazing speed पर होने वाली है और रिस्पॉन्स टाइम काफी अच्छा देखने को मिलेगा। साथ ही अगर बात करें इस keyboard के सबसे बड़े यूएसपी यानी कि इसका डायल नॉब, लोग इसको इसीलिए देख रहे हैं। दो रीजन है जो इस keyboard को इस प्राइस रेंज में यूनिक बनाती है। फर्स्ट है डायल नॉब, दूसरा इसका फॉर्म फैक्टर। फॉर्म फैक्टर क्या हो गया, पचहत्तर परसेंट के ऊपर ये keyboard मिल रहा है इस प्राइस रेंज में, दूसरा बहुत ही कम देखने को मिलेगा। और साथ ही पहला वाला फीचर क्या था, डायल नॉब का था दोस्तों। और डायल नॉब से आप क्या क्या कर सकते हो, डायल नॉब से आप जो है वॉल्यूम तो कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन जो बीच में प्रेस करने वाला बटन है ना, वो आपका प्ले पॉज नहीं कराएगा, वो म्यूट और अनम्यूट कराएगा। मीडिया को कंट्रोल करने के लिए बहुत सुविधा वाला है। और यहाँ पर आपको मल्टीमीडिया हॉटकीज जो है ये सारे के सारे keyboard में आपके मिल जाएंगे। तो यहाँ पर keyboard किसी भी तरीके से फंक्शनलिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, ना ही इसका सॉफ्टवेयर करता है। वंस अगर कुछ है तो इसका नयापन है, क्योंकि मार्केट में नया है तो यहाँ पे कभी कभार आपको ग्लिचेस मिल सकती है जिसको आपको रिसेट करना पड़ेगा। बाबा लोकनाथ ने गुरु मंत्र दे दिया है। तो भाई लोग अब किसकी बारी है, अब बारी है रिचुअल निभाने की, डायरी को दूर रखने की, आपसे सीधे मुखातिब होने की। लेकिन इससे पहले दोस्तों मैं थोड़ा सा एक रिमाइंडर डाल दूं, प्लीज नीचे सब्सक्राइब बटन दबा दो, क्योंकि ये बहुत जरूरी है न्यूट्रल व्यूज और अनबायस्ड रिव्यूज के लिए। आपके सब्सक्रिप्शन के ताकत से ही जो है हम Amazon से प्रोडक्ट खरीदते हैं और कंपनीज के बड़े बड़े ऑफर्स को ठुकरा कर इस तरह के वीडियोस को अनबायस्ड रख पाते हैं। तो आते हैं मुद्दे पर, क्या ये keyboard under 3000 के प्राइस रेंज के हिसाब से आपके डेस्क के ऊपर आना चाहिए कि नहीं? साफ सटीक बात बताता हूं आपको, अगर आप कोई keyboard ऐसा ढूंढ रहे हो जिसमें आपको चाहिए डायल नॉब, जिसमें आपको चाहिए 75% का लेआउट, तो ये keyboard बिल्कुल आपके लिए है। माना कि इसमें थोड़े बहुत ग्लिच है सॉफ्टवेयर में, लेकिन फिर भी ये keyboard की क्वालिटी और हार्डवेयर की जो बात है वो अलग लेवल की है, अच्छी है। इसी तरह से एक नया ब्रांड और आया था, आपने रिक्वेस्ट डाला था मेज जी का, उसका भी हमने रिव्यू किया, वो अच्छा नहीं था। उसमें भी मैंने यही कहा कि वो keyboard जो है अच्छा नहीं है, लेकिन यहाँ पर मुझे कहना पड़ेगा ये keyboard जो है क्वालिटी वाइज अच्छा है। लेकिन अगर आप कोई ऐसा keyboard ढूंढ रहे हो अंडर 3000 में जिसपे कि आप हॉट स्वैपिंग को एंजॉय कर सको, आज एक कीज, कल एक कीज, परसों कुछ और कीज यहाँ पे इंस्टॉल करना चाहते हो, आपको फिक्र नहीं करनी है कि थ्री पिन लगाना है, फाइव पिन लगाना है, कोई भी कंपनी का आप स्वैप करना चाहते हो तो वो ज्यादा एंजॉयबल होगा रेड ड्रैगन के के फाइव फाइव टू कुमारा आरजीबी पर जी, क्योंकि वो जो keyboard है ये तमाम फीचर लेके आ रहा है, बस डायल नॉब नहीं है, लेकिन उसमें हॉट स्वैपिंग का जो फीचर है वो और भी ज्यादा एंजॉयबल आपको बन जाता है। साथ ही एक और कंपनी है कॉस्मिक बाइट का सीबीजी के थर्टी फोर फायरफ्लाई नाम से, वो भी हॉट स्वैपेबल keyboard है, लेकिन वहां पर जो है स्वैपिंग की फीचर कुमारा जैसी अच्छी नहीं है, लेकिन बिल्कुल Kreo Hive आरजीबी से बेटर देखने को मिलेगा। अच्छा, अब अगर आप इस keyboard को स्ट्रिक्टली इसलिए देख रहे हो क्योंकि यहाँ पर आपको डायल नॉब मिल रहा है, तो मैं आपको रिमाइंड कर दूं कि डायल नॉब तो दोस्तों अब 1000 वाले keyboard में भी देखने को मिल रहा है, 2000 वाले में भी देखने को मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपको रेड गियर का एम टी ओ आता है, हज़ार रुपए के अंदर आता है keyboard, उसमें डायल नॉब देखने को मिलता है। दो हज़ार की बात करें तो रेड गियर का शैडो ब्लेड आता है, उसमें भी आपको डायल नॉब देखने को मिलेगा। तो तीन हज़ार रुपए देकर इस keyboard को सिर्फ़ डायल नॉब के लिए लेना मेरे हिसाब से अकलमंदी नहीं होगी। लेकिन अगर आप 75 परसेंट ढूंढ रहे हो डायल नॉब के साथ, वो इस keyboard को यूनिक बनाती है, तब आप बिल्कुल इस keyboard को ले सकते हो। अगर आपको फ्यूचर में इसको मॉड करने का प्लान है, क्योंकि हेवी प्लास्टिक है, मॉडिंग करोगे बहुत थौकिया साउंड आएगा, तब आप इस keyboard को कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको स्वैपिंग लिमिटेड करनी है, बार बार स्विच नहीं चेंज करना है, एक बार मॉड करना है, तब इस keyboard को आप जो है सोच सकते हो। वैसे आशा है मैंने और मेरी पूरी टीम ने आपको अब जजमेंट तक लाने में हेल्प कर दिया होगा। और अगर आपको इसी के साथ समझ में आ गया कि आपको कौन सा वाला keyboard चाहिए आपके डेस्क के ऊपर, तो लिंक जो है सारे के सारे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और एक बार आपने keyboard मंगा लिया तो क्या करना है, एक दूसरा रिक्वेस्ट है मेरा, प्लीज हमारे Instagram handle at the rate Techbox Hindi official पर जरूर हमें टैग कीजिए, ताकि हमने जो बड़ी मेहनत से एक छोटी सी प्यारी सी ऑनेस्ट कम्युनिटी बनाई है ना, उसमें आपके फोटोज को शेयर कर सकूं, आपके सेटअप को जो है शेयर कर सकूं।